हमारे साथ खास मेहमान है इस मामले को समझाने के लिए मुख्तार अब्बास नकवी, वरिष्ठ नेता हैं बीजेपी से हमारे साथ हैं। अखिलेश सिंह, नेता कांग्रेस, उत्तर प्रदेश लखनऊ से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राजेंद्र चौधरी, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी हमारे साथ हैं। ओम थानवी जी, संपादक जनसत्ता, प्रोफेसर विवेक कुमार जेएनयू से और जितेंद्र जैन महासचिव हैं यूथ फॉर इक्वालिटी के, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले अखिलेश जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी और आपसे पूछना और समझना चाहेंगे, कांग्रेस ने जो बहुजन समाजवादी पार्टी से वायदा किया था, कैसे वो उसे निभाएगी?
देखिए, ये जो आप इसके कंसर्न में अगर बोल रही हैं कि जो एफडीआई में रिटेल का था, हम तो उसके पहले ही कैबिनेट डिसीजन करके इस पे अपना मन साफ कर दिया है कि इस विधेयक के हम पक्ष में हैं और चाहते हैं कि ये बिल दो तिहाई बहुमत से पास हो, इसीलिए तो कैबिनेट से पास किया था। अदरवाइज क्यों करते अगर हमारी नीयत में खोट होता तो। और दूसरी बात कि जो इस बिल के बारे में कुछ भ्रांतियां थीं लोगों को, उसके बारे में बहुत बताया गया है, हाउस में डिस्कशन होगा और सुप्रीम कोर्ट ने खुद भी ये कहा है कि ये दो तीन तीन पॉइंट्स हैं, अगर इन पॉइंट्स पे सरकार चाहे इसको देख करके तो अमेंडमेंट कर सकती है, क्योंकि क्योंकि जी हाँ, प्रमोशन में आरक्षण, क्योंकि इसके पहले बीजेपी की सरकार ने एग्जीक्यूटिव पावर से इसे इम्प्लीमेंट किया था अटल जी की सरकार ने, और उसके बाद में यूपी में लागू किया गया था और बाद में स्टे हुआ, इलाहाबाद हाई कोर्ट से हुआ, उसका सुप्रीम कोर्ट गया मामला।
जी, प्रमोशन में आरक्षण इस पर जी
तो कुल मिलाकर के एक सुप्रीम कोर्ट का भी जजमेंट है कि सरकार कर सकती है अगर दो तिहाई से चाहे तो। तो सरकार ने जब ये महसूस किया कि इसे गरीबों के, दलितों के हित में किया जाना चाहिए प्रमोशन में आरक्षण को, और उस पर कैबिनेट डिसीजन लिया, तो हमारी तो नीयत और कथनी करनी स्पष्ट है, हम तो चाहते हैं हो और पूरा प्रयास भी कर रहे हैं।
ठीक है,
समाजवादी पार्टी के लोगों से आज कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ मंत्रियों नेताओं ने बातचीत भी की, तो अब प्रयास जारी है और हम लोग उम्मीद करते हैं कि कामयाब होंगे।
ठीक है। मुख्तार अब्बास नकवी जी, आपके पास आपसे समझना चाहेंगे, कांग्रेस ने अपनी नीयत सामने रखी, वो कह रही कि हमारी तो नीयत है इसलिए हम ला रहे हैं। आप लोगों का पक्ष कब पूरी तरह से साफ होगा? क्या कई सवाल हैं जो आपके सामने अभी भी हैं?
नहीं, देखिए, एस सी एस टी की नौ, के नौकरियों में रिजर्वेशन के मुद्दे पर लगभग हर दस वर्षों में आ, हाउस में, दोनों हाउसेस में संशोधन आता है और वो पास होता है और बीजेपी उस, ए, उसका समर्थन करती है। तो इसलिए इसका कहना है कि बीजेपी इसका किसी तरह का जो पिछड़े तबके हैं, जो दलित तबका है, जो ट्राइबल तबका है, उसको, उसके आरक्षण का विरोध कतई किसी भी रूप में हमारी तरफ से नहीं है। एक चीज। दूसरी चीज ये जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हम किसी पार्टी को खुश करने के लिए या किसी पार्टी के नाराज होने के आधार पर हम अपना राजनीतिक फैसला नहीं करते। हम देश के सरोकार और देश के हितों और देश के सभी समाज के सभी वर्गों के हितों को सर्वोपरि मान करके कोई भी फैसला करना चाहिए और करते हैं। जहां तक सवाल है ये जो प्रमोशन में रिजर्वेशन का मुद्दा, प्रमोशन में रिजर्वेशन का मुद्दा सरकार जो है वो लेकर आई।
प्रमोशन।
मायावती जी ने उस मुद्दे को एक बीच में उठाया, उसके राजनीतिक कारण हो सकते हैं और थे भी सचमुच। उसके बाद सरकार ने आनन फानन में पिछले पिछले सत्र में भी लाने की कोशिश की, जिसका कि कई पार्टियों ने विरोध किया। फिर ऑल पार्टी मीटिंग हुई, ऑल पार्टी मीटिंग में अलग अलग पार्टियों की अलग अलग राय थी, क्योंकि आप जान रही हैं कि ये संविधान संशोधन है और दो तिहाई बहुमत चाहिए।
जी।
आज सवाल जो सबसे बड़ा खड़ा है कि सरकार की नीयत और मंशा क्या है। क्या सरकार जो है वो इस संविधान संशोधन को करने के लिए ईमानदार है? अगर वो करने के लिए ईमानदार है और वो सदन पर, सदन पे लाती है, जहां तक सवाल है ये जो आज मुद्दा था एफडीआई रिटेल में जो घूसखोरी का मुद्दा आया है, जो लॉबिंग का मुद्दा आया, वो तो महत्वपूर्ण मुद्दा है, देश के सरोकार से जुड़ा हुआ मुद्दा है और देश ये जानना चाहता है कि जो है वो ये फ्लोर मैनेजमेंट था या फंड मैनेजमेंट था, तो इसलिए ये मुद्दा तो उठेगा ही उठेगा।
सर सर अभी इस पे करते सर जी। नकवी जी नकवी जी नकवी जी।
Do you have the NDTV Profit app? All the markets, all the news, and your own homemade, ready-made portfolio available there for you.
We will right now answer what you should sell, what you should buy when markets are down.
Download at ndtvprofit.com slash apps. Get the best app from the channel you trust.